नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं uksssc and ukpsc Cracker में। तो Uttarakhand में जो है आपकी नई वैकेंसी रिलीज़ हुई है कनिष्ठ सहायक की, और साथ में व्यक्तिगत सहायक की भी जो है इसमें आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो कितने पद रहने वाले हैं, किस तरीके से इसमें नोटिफिकेशन रहेगा, सारी चीज़ों पर अभी हम बात करेंगे। तो Uttarakhand के सभी जनपदों में ये वैकेंसी निकाली गई है। जहां तक आप देखें तो लेवल 3, लेवल 5, लेवल 7 तक की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो आप चैनल में नए हैं, चैनल को आप लोग ज़रूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि पूरा डिटेल पर हम जानेंगे किस तरीके से फॉर्म फिलअप करना है, क्या सिलेबस रहने वाला है, एग्ज़ाम जो इसका रहेगा वो मार्च में रहने वाला है। तो काफ़ी कम समय आपके पास बचा है, अभी से आप लोग तैयारी करते रहें, ठीक है। तो सभी यहाँ पे आप देख रहे होंगे बागेश्वर, चमोली, सभी जनपदों में ये आपकी वैकेंसी निकाली गई है। तो यहाँ पे अगर हम देखें चंपावत में भी ये वैकेंसी रहेगी। जो वेतनमान रहेगा 21,000 से लेके 69,000 तक आपका जो है सैलरी रहेगी। देहरादून में भी अगर हम देखें तो यहाँ पे अलग-अलग जो है वर्गों में ये पोस्ट रहेगी, जैसे कि यहाँ पे आपका दो पोस्ट, दो पोस्ट, एक एक करके ऐसे ये पोस्ट रहेगी। इसके साथ ही अगर हम बात करें हरिद्वार, नैनीताल, पौड़ी और पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, टिहरी, उधम सिंह नगर, उत्तरकाशी, इसके साथ ही अल्मोड़ा में भी जो है वैकेंसी रहेगी। तो अलग-अलग जो है आपके संवर्गों में ये वैकेंसी निकाली गई है। तो टोटल अगर हम बात करें तो 133 पोस्टों पर ये वैकेंसी रहेगी। इसके साथ ही जो नेक्स्ट पोस्ट रहने वाली है, जो कि व्यक्तिगत सहायक आशुलिपिक जो रहती है, स्टेनो की जो पोस्ट रहती है, ये भी आपको देखने को मिलेगी, जो कि लेवल 5 की, तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है, जो कि लेवल 5 की रहने वाली, 29,000 से लेके 92,000 तक इसमें जो आपको सैलरी देखने को मिलेगी। तो अलग-अलग जनपदों में ये वैकेंसी रहने वाली है। तो यहाँ पर अगर हम देखें चंपावत, देहरादून, हरिद्वार, नैनीताल, इसके साथ ही पौड़ी, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, टिहरी और साथ में उधम सिंह नगर, उत्तरकाशी हो गया, अल्मोड़ा हो गया, तो ये आपकी पूरी वैकेंसी रहेंगी। तो सभी डिस्ट्रिक्ट में ये आपकी वैकेंसी निकाली गई है। तो अब बात कर लेते हैं जो दूसरी पोस्ट रहेगी व्यक्तिगत सहायक के बाद, यहाँ पे देख सकते हैं जो कि लेवल 7 की पोस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे लेवल 7 की पोस्ट भी आपको देखने को मिलेंगी। तो सभी पोस्टें आपकी लेवल 3, लेवल 5 और लेवल 7 की आपकी रहेगी। तो किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है, क्या क्वालिफिकेशन है, उस पर अभी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले शुरू से शुरू करते हैं। तो अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को आप लोग ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। ये जो वैकेंसी निकाली गई है ये राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी, जैसे यूके ट्रिपल एस सी निकालता है, UKPSC निकालता है, उसी तरीके से ये आपकी राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी द्वारा निकाली गई है, न्यू दिल्ली। लेकिन एग्ज़ाम आपका Uttarakhand के अंदर ही होगा। कुल पदों की जो संख्या आपकी रहने वाली, ये समूह गौ की वैकेंसी रहेगी, जिसमें कि नैनीताल हाईकोर्ट जो आपका रहेगा वहाँ के लिए ये वैकेंसी रहेगी, जिसमें कि कनिष्ठ सहायक के 57 पद रहेंगे और आपका आशु लिपिक के जो है 82 पद रहने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्म भरने की जो तारीख है वो आज से शुरू हो चुकी है और ऑनलाइन आवेदन आज से ही शुरू हो जाएंगे। अंतिम जो तिथि रहेगी फॉर्म भरने की वो 22 फरवरी तक रहेगी और परीक्षा शुल्क जो जमा करने की है वो तेईस फरवरी तक रहेगी। परीक्षा देखिए सत्रह तारीख को जो है इसमें करा दी जाएगी, तो काफ़ी कम समय आपके पास बचा है। तो सारी चीज़ों पर अभी हम बात करेंगे। तो टोटल आपने देख लिया किस तरीके से रहेगा और ये जो वैकेंसी रहेगी वो आपकी कहाँ रहेगी, नैनीताल हाई कोर्ट में, ठीक है, जो हमारा नैनीताल का हाई कोर्ट है। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि ये तो आपका पदनाम है, ठीक है, तो ये पदनाम है। तो कनिष्ठ सहायक की 57 वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। तो फॉर्म कैसे भरना है उसके लिए अलग से वीडियो रहेगी, क्योंकि काफ़ी डिटेल में आपको बताना होता है कि किस तरीके से फॉर्म फिलअप करना है। अभी हम नोटिफिकेशन के बारे में जान लेते हैं। वेतनमान इक्कीस हज़ार से लेके सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक रहेगा। लेवल थ्री की वैकेंसी रहने वाली है। आयु सीमा जनरल वालों के लिए 21 से 35 वर्ष तक रहेगी और क्वालिफिकेशन में जो है आपका स्नातक इसमें जो है मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगा गया है। इसके साथ ही जो है टाइपिंग टेस्ट भी रहेगी। तो टाइपिंग टेस्ट क्या रहती है, हिंदी टंकन कंप्यूटर में प्रति मिनट 25 शब्दों की गति सही जो है होना चाहिए। इंग्लिश में भी जो है इसमें रहती है, तो जो कि 30 वर्ड पर मिनट रहेगी। तो ये आपकी टाइपिंग टेस्ट भी जो है आपका इसमें कंडक्ट कराया जाएगा। तो यही है, इसमें ज़्यादा कुछ इसमें ऐसा है नहीं। तो ये सारी चीज़ें हो गई। और एग्ज़ाम जो रहेगा वो किस तरीके से रहेगा यहाँ पे अगर हम देखें तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर, ढाई घंटे का जो है आपको समय मिलेगा, 140 अंकों का रहेगा, ठीक है। इसके साथ ही जो है टंकन परीक्षा टाइपिंग टेस्ट 60 अंकों की होगी। तो यहाँ पे सिलेबस के बारे में भी हम बात करेंगे किस तरीके से रहने वाला है, क्योंकि इसका अलग पैटर्न रहता है एग्ज़ाम का। तो ढाई घंटे में 140 अंकों में जो है आपको परीक्षा देनी होगी। इसके साथ ही जो व्यक्तिगत सहायक आशुलिपिक की जो पोस्ट है, जिसमें कि 82 पोस्ट रहने वाली है, तो इसका जो क्वालिफिकेशन है वो क्या रहेगी यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि एज लिमिट तो सेम रहेगी 21 से 35 वर्ष। इसके साथ ही अगर आप S C S T O B C हैं तो उसमें आपको छूट भी मिलेगी तीन साल की और पाँच साल की, तो वो आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। तो इसमें जो लेवल रहेगा वो लेवल फाइव की वैकेंसी है आशुलिपिक की, और व्यक्तिगत सहायक की लेवल सेवन की रहेगी। आयु सीमा आपने देख ली। इसके साथ ही अगर हम देखें क्वालिफिकेशन में जो इसमें मांगा गया है वो ग्रेजुएशन मिनिमम स्नातक आप लोग होने चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से आपका ग्रेजुएट होने चाहिए। हिंदी में जो आपकी स्पीड होनी चाहिए वो 80 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और इसके साथ ही जो टाइपिंग टेस्ट रहेगी उसमें 25 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। इसके साथ ही जो है अंग्रेजी में 35 वर्ड पर मिनट और आशुलिपि में 80 वर्ड प्रति मिनट की जो है स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। तो स्टेनो की जो स्पीड रहती है वो आपके पास होनी चाहिए। एग्ज़ाम पैटर्न सेम रहेगा, 140 अंकों की जो है परीक्षा रहेगी जो कि ढाई घंटे का समय मिलेगा। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर आपके इसमें रहेंगे और टाइपिंग जो रहेगी वो 60 अंकों की होगी। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके साथ ही जो है इसमें आपको नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगी और 45 अंक जो है आपके मिनिमम रहेंगे क्वालिफाइंग और 35 अंक जो हैं एस सी एस टी के लिए होंगे। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब बात कर लेते हैं आयु सीमा की जो गणना होगी वो एक जनवरी 2024 से होगी। न्यूनतम आपकी 21 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम 35 वर्ष होनी चाहिए जनरल वालों के लिए, और अदर को जो है इसमें छूट भी जो है दी जाएगी। तो किस तरीके से रहेगा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों को, अन्य श्रेणियों को सरकार द्वारा समय समय पर जो अधिसूचना दी जाती है, आयु में जो छूट दी जाती है वो मिलेगी। अब बात करते हैं इसमें किस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, क्या फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है। देखिए फॉर्म की फ़ीस थोड़ा इसमें आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। फॉर्म कैसे भरना है उसके लिए डिटेल वीडियो रहेगी, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसमें आपको सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन कर लेना है, अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी से अपनी फ़ोटो को रिसाइज़ कर लेना है, जिसमें कि हस्ताक्षर रहेगा, अंगूठे की ना वो रहेगी, ठीक है, छाप रहेगी। तो ये सारी चीज़ें होंगी। तो ये आपका फॉर्म फिलअप करने की सारी चीज़ें रहेंगी। फॉर्म फीस की अगर हम बात करें तो इसमें जो फॉर्म फीस रहेगी वो थोड़ा आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्योंकि ये एग्ज़ाम जो है एन टी ए द्वारा कराया जा रहा है, ठीक है, नेशनल टेस्ट एजेंसी द्वारा ये एग्ज़ाम कराया जा रहा है। काफ़ी अच्छी एजेंसी है और काफ़ी निष्पक्षता के साथ ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है। बड़े-बड़े एग्ज़ाम जो है इसके द्वारा होते हैं। और अनारक्षित की जो फीस रहेगी वो हज़ार रुपये है, ओ बी सी की भी हज़ार रुपये है, ई डब्ल्यू एस की पाँच सौ है, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ है और दिव्यांगजन के लिए भी पाँच सौ रुपये जो है फ़ीस आपको देखने को मिलेंगी। तो ये सारा नोटिफिकेशन है, ये आपको Telegram Link में मिल जाएगा। और सिलेबस के अकॉर्ड रिगार्डिंग साथ में किस तरीके से जो है इसमें आपको जो है सिलेबस मिलेगा उसके बारे में भी हम बहुत जल्द आपको अपडेट प्रोवाइड कराएंगे। एग्ज़ाम देखिए, आपके एग्ज़ाम सेंटर कहाँ कहाँ रहेंगे, अल्मोड़ा, रानीखेत, चंपावत, सभी जगह, मतलब पूरे डिस्ट्रिक्ट में जो है आपके एग्ज़ाम सेंटर रहेंगे। बीस एग्ज़ाम सेंटर जो है इसमें बनाए गए हैं, तो सभी जगह आप लोग जो है परीक्षा केंद्र देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें हो गई। और भी कोई अपडेट होगा वो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और फॉर्म आप लोग जल्द से जल्द भर लेना, ठीक है। लास्ट डेट आपकी जो फॉर्म फिलअप करने की है वो बाईस फरवरी रहेगी।